नारा 400 पार दा ते कैंडी रेट साराय उदार दा पंजाब कॉंग्रस परदान राजा वडिंग बीजेपी ते तांज कास रेने क्यूकि एसे महीने कॉंग्रस दे दो वड़े लीडर बीजेपी ले गई ते दो आमादमी पार्टी अधे कॉंग्रस नो जे इस कल बारे पूरी जानकारी वी नहीं कि होर किने लाइंच हो सकते ने बीजेपी कॉंग्रस ते आमादमी पार्टी दो मादे के लिए देवे चान लारी है इस समीही ने दो वड़े लीडर बीजेपी ने आमादमी पार्टी तो लए ते दो कॉंग्रस तो चुणा एकल्ले लड़न दे फैसले तो बाद बीजेपी ने सन मारी होर वदा देती है वैसे तक कॉंग्रस दी पंजाब एक काई कहरी है कि चंगा होया जो चले गए पर इस गलतों भी नकार ने कीता जा सकदा कि कॉंग्रस दा हथ छड़न वालान दी लिस्ट लंबी हो रही है इसलिए हुन पर दान तांच कासरे ने कि नारा चार सो पार दा ते कैंडिडेट साराई उधार दा बीजेपी पंजाब विच दहाकें तो अपने सियासी तरातल तलाश रही है पर कोई खास सफलता नहीं मिली पहला अकाली दलनल पाई वाली सी पर इस वार बीजेपी खुद मैदान दिविच नित्तर के टेस्ट करना चौन दी है कि आखिर पंजाब की केंड़े पंजाब बीजेपी नो की जवाब दिन दे ता चार जून नो पता लगेगा पर ओदो तक लीडर एक दूजे नो बहुत कुछ केंड़े मेरे को लगता कि नातिकता की कोई बात नहीं रहेंगी है और हमारे यहाँ पर कहते हैं कि बुरे वक्त में किसी को छोड़के नी जाना चाहिए अच्छे वक्त में छोड़के जाओ और खास करके सदारों में तो ये बात है कि परिया मिला चड़के जाओ ऐसे मत जाओ बुरे वक्त कोई तो कंपेलिंग रिजन रहे होंगे आप में को बता दो क्या रिजन रहे होंगे बिटू जी कल तक तो हमारे सब परदर्शन करते नजर आते थे आप चबेवाल साब चले गए थे हमारे क्या थे तीन बार के MLA थे हम पार्लिमेंट की टिकट भी सीधा लिदेशिट के साथ कॉनेक्टर था एनी टाइम तु राहू जी एनी टाइम तु खर गे सब्सक्राइब नहीं ऐसे भी कोई नहीं बात थी है के टिकट कटने वाली बात थी है जो जो पार्टी छोड़के जा रहा है अब देख ले ना उसका नतीज़ा क्योंकि जनता जानती है इस समय पे जाना चाहे वो चब बेवाल गया है चाहे जीपी गया है चाहे वो अपने बिटू भाई साब गया है देख ले ना जंता वो माफ नहीं करेगी हम टेलिंग यह आब लोग ठक गए है कि यह क्या है कल को पीले रंग का जंडा आज फूल का जंडा परसों कांग्रेस का जंडा यह लोग परसो जाडू का जंडा एक ही बंदा चार चार बार पार्टी बदल दे यार I don't think so कि लोगों को आपका जंडा मेरे को नो no I don't think so there is this is opportunity for another people